किसान बिल को काला कानून कहने पर कृषि मंत्री बोले, कांग्रेस का नेतृत्व बौना हो गया है, उनकी कोई हैसियत नहीं बची। कृषि मंत्री ने किसानों को विश्वास दिलाते हुए कहा कि इन बिलों को कार्यान्वित होने दीजिए, निश्चित रूप से आपके जीवन में क्रांतिकारी बदलाव आएगा। कांग्रेस द्वारा किसान बिलों को काला कानून कहने पर केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने पार्टी के नेतृत्व पर बड़ा हमला बोला है। कृषि मंत्री ने कहा है, कांग्रेस का नेतृत्व बौना हो गया है। कांग्रेस में जो अच्छे लोग हैं उनकी पूछ खत्म हो गई है। जिन लोगों के हाथों में नेतृत्व है उनकी कोई हैसियत देश में बची नहीं है। उनकी अपनी पार्टी में ही कोई सुनता नहीं है। ये लोग कुछ भी गलत बोलकर देश को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। मैं कांग्रेस के नेताओं से कहना चाहता हूं कि अगर वह बहस करना चाहते हैं तो विधेयक के प्रावधानों पर करें, सरकार जवाब देगी। थोड़े दिनों में ही ये स्थिति हो जाएगी कि किसान ही उन्हें जवाब देगा।